नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा चार Hindi दोस्त की पोशाक के प्रश्न उत्तर। तो शुरू करते हैं। तुम्हारे सवाल, कहानी के बारे में कोई पाँच प्रश्न बनाकर नीचे दी गई जगह में लिखो। कॉपी में उनके उत्तर लिखो। प्रश्न नंबर पहला, प्रथम नसीरुद्दीन किससे मिलकर बहुत खुश हुए? उत्तर, नसीरुद्दीन जमाल साहब से मिलकर बहुत खुश हुए। प्रश्न नंबर दो, नसीरुद्दीन ने हुसैन साहब से क्या कहा? नसीरुद्दीन ने हुसैन साहब से क्या कहा? उत्तर, नसीरुद्दीन ने हुसैन साहब से कहा कि जमाल साहब मेरे पुराने दोस्त हैं और इन्होंने जो अचकन पहनी है वह इनकी अपनी ही है। नसीरुद्दीन ने अपने पड़ोसी को जमाल साहब की पोशाक के बारे में क्या बताया? उत्तर, उन्होंने जो अचकन पहन रखी है वह मेरी है। प्रश्न नंबर चार, जमाल साहब ने नसीरुद्दीन को क्या समझाया? उत्तर, जमाल साहब ने नसीरुद्दीन को समझाया कि पोशाक के बारे में न कहना ही अच्छा है। प्रश्न पाँच, जमाल साहब ने घुमाने जाने से क्यों मना कर दिया? अर्थात जमाल साहब ने साहब ने घूमने जाने से क्यों मना कर दिया? उत्तर, जमाल साहब की पोशाक मामूली सी थी, इसीलिए उन्होंने घूमने जाने से मना कर दिया। तुम्हारी बात, नसीरुद्दीन और जमाल साहब बन कर घूमने के लिए निकले। क, तुम बंठन कर कहाँ कहाँ जाते हो? उत्तर, मैं बंठन कर अपने दोस्तों के जन्मदिन की पार्टी में और अपने रिश्तेदारों के घर जाता हूँ। प्रश्न नंबर ख, तुम किस किस तरह से बनते ठनते हो? उत्तर, मैं नहा धोकर नए कपड़े पहनता हूँ, कंघी करता हूँ तथा पॉलिश किए हुए जूते पहनता हूँ। तुम्हारी समझ से प्रश्न नंबर क, तीसरे मकान से बाहर निकलकर जमाल साहब ने नसीरुद्दीन से क्या क्या कहा होगा? उत्तर, जमाल साहब ने कहा होगा कि मैंने अचकन के बारे में कुछ न कहने को कहा था, फिर तुमने उसका जिक्र ही क्यों किया? प्रश्न नंबर ख, जमाल साहब अपने मामूली से कपड़ों में घूमने क्यों नहीं जाना चाहते होंगे? उत्तर, जमाल साहब मामूली से कपड़ों में घूमते तो लोग कहते कि उनके पास अच्छे कपड़े नहीं है, इसीलिए जमाल साहब अपने मामूली से कपड़े में घूमने नहीं जाना चाहते थे। प्रश्न नंबर ग, नसीरुद्दीन अपनी अचकन के बारे में हमेशा क्यों बताते होंगे? उत्तर, नसीरुद्दीन एक मजाकिया इंसान थे। वे अपने दोस्त से मजाक करे करने के लिए अपनी अचकन के बारे में हमेशा बताते होंगे। गपशप। जब जमाल साहब और नसीरुद्दीन हुसैन साहब के घर से बाहर निकले तो उन्होंने अपनी बेगम को नसीरुद्दीन और जमाल साहब से मुलाकात का किस्सा सुनाया। उन दोनों के बीच में क्या बातचीत हुई होगी, लिखकर बताओ। बेगम, कौन आया था? हुसैन साहब, नसीरुद्दीन अपने दोस्त के साथ आया था। बेगम, डैश डैश डैश। बेगम, किस दोस्त के साथ? उत्तर, बेगम, किस दोस्त के साथ? हुसैन साहब, जमाल नाम का कोई पुराना दोस्त था। बेगम हंसती हुई, तब जरूर ही वह अचकन उसकी अपनी नहीं होगी। हुसैन साहब, हाँ हाँ, उसने तो नसीरुद्दीन की ही अचकन पहन रखी थी। घूमना फिरना। नसीरुद्दीन ने कहा, चलो दोस्त मोहल्ले में घूम आए। जब नसीरुद्दीन अपने दोस्त से मिले, वे उसे अपना मोहल्ला दिखाने ले गए। जब तुम अपने दोस्तों से मिलते हो तब क्या-क्या करते हो? उत्तर, मैं जब अपने दोस्तों से मिलता हूँ तब उनके साथ खाता पीता हूँ, उन्हें साथ लेकर पार्क में घूमने जाता हूँ और उनके साथ खेलता हूँ। करके दिखाओ। नीचे कुछ वाक्य लिखे हैं, तुम्हें इनका अभिनय करना है। तुम चाहो तो कहानी में देख सकते हो कि इन कामों का जिक्र कहाँ आया है। बन ठन कर घूमने के लिए निकलना, घड़ों में पानी पड़ना, मुंह बनाकर शिकायत करना, गर्मजोशी से स्वागत करना, नाराज होना, देखते ही रह जाना। उत्तर, घर में इनके अभ्या-, अभिनय का अभ्यास करो।
घड़ों पानी भरना। नसीरुद्दीन की बात सुनकर जमाल साहब पर तो मानो घड़ों पानी पड़ गया। घड़ों पानी पड़ना एक मुहावरा है, इसका मतलब क्या हो सकता है, पता लगाओ। तुम इसका मतलब पता करने के लिए अपने साथियों या बड़ों से बातचीत कर सकते हो या शब्दकोश देख सकते हो। उत्तर, घड़ों पानी पड़ना बहुत लज्जित होना। घड़ों पानी पड़ना मतलब बहुत लज्जित होना। इस मुहावरे को सुनकर मन में एक चित्र सा बनता है। तुम भी किन्हीं दो मुहावरों के बारे में चित्र बनाओ। कुछ मुहावरे हम दे देते हैं, तुम चाहो तो इनमें से कोई पसंद कर सकते हो। सिर मुड़ाते ही ओले पड़ना, ऊंट के मुंह में जीरा, दिया तले अंधेरा, ईद का चांद नसीरुद्दीन निकल कर लाए। ईद का चांद नसीरुद्दीन निकाल कर लाए। उत्तर, कौन है कैसा? नसीरुद्दीन एक भड़कीली अचकन निकाल कर लाए। भड़कीला शब्द बता रहा है कि अचकन कैसी थी। कहानी में से ऐसे ही और शब्द छांटो जो किसी के बारे में कुछ बताते हो, उन्हें छांटकर नीचे दी गई जगह में लिखो। देखे कौन सबसे ज़्यादा ऐसे शब्द ढूंढ पाता है। पुराना दोस्त, dash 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 dash. भड़कीली, पुराना स, पुराना जैसे शब्द किसी के बारे में कुछ खास या विशेष बात बता रहे हैं, इसीलिए इन्हें विशेषण कहते हैं। तो विशेषण किसे कहते हैं? एक ऐसा शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है, उसे विशेषण कहते हैं। उत्तर, मामूली सी पोशाक, खास दोस्त, कैसी अक्ल, अन्य पड़ोसी, अपनी अचकन, यह अचकन। ये सभी यहाँ पर विशेषण का काम करेंगे। मामूली मामूली सी पोशाक में मामूली सी, खास दोस्त में खास, कैसी अक्ल में कैसी, अन्य पड़ोसी में अन्य, अपनी अचकन में अपनी, यह अचकन में यह, ये सभी विशेषण शब्द का काम करेंगे।
पास पड़ोस। पड़ोस के पड़ोस के घर में जाकर नसीरुद्दीन पड़ोसी से मिले। तुम अपने पड़ोसी बच्चों के साथ बहुत से खेल खेलते हो, पर क्या तुम उनके परिवार के बारे में जानते हो? चलो दोस्तों के बारे में और जानकारी इकट्ठा करते हैं। यदि तुम चाहो तो उनसे ये बातें पूछ सकते हो। घर में कुल कितने लोग हैं? उनके नाम क्या है? उनकी आयु क्या है? वे क्या काम करते हैं? इसी सूची में तुम अपने मन से बहुत से सवाल जोड़ सकते हो। उत्तर, अपने पड़ोसी बच्चों और उनके परिवार वालों से ये प्रश्न पूछकर जानकारी इकट्ठी करो। शब्दों का हेरफेर। झूठा झूठा, इन शब्दों को बोलकर देखो। ये मिलती जुलती आवाज वाले शब्द है, जरा से अंतर से भी शब्द का अर्थ बदल जाता है। नीचे इसी तरह के कुछ शब्दों के जोड़ दिए गए हैं। इन सब के अर्थ अलग-अलग हैं। इन शब्दों का वाक्यों में प्रयोग करो। गढ़ा गढ़ा, घूम झूम, राज राज, फन फन, सजा सजा, खोल खोल। उत्तर, घड़ा। कुम्हार घड़ा बनाता है। गढ़ा, तुमने सुंदर मूर्ति गढ़ी है। घूम, बच्चे पार्क में घूम रहे थे। झूम, पौधे हवा से झूम रहे हैं। राज, पुराने समय में यहाँ मुगलों का राज था। राज, सबको तुम्हारे इस राज का पता चल गया है। फन, तानसेन अपने फन से में माहिर थे। तानसेन अपने फन में माहिर थे। फन, सांप ने अपना फन उठा लिया। सजा, दिवाली के दिन सारा शहर सजा हुआ था। सजा, चोर को सजा जरूर मिलेगी। खोल, मम्मी ने दरवाजा खोल दिया। खोल, उबला हुआ पानी खोल रहा था। Thanks for watching this video. Please subscribe this channel if you like this video. Thank you.